इस SSC की तरह से एक बहुत बड़ा अपडेट देखने का मिल रहा है SSC ने अपने एक न्यू साइट लॉंच की है अब इतक तो जो आप साइट देख रहे थे SSC.NIC.IN उसी के रिप्लेज पर एक नई साइट लॉंच हो चुकी है जिसका नाम है SSC.GOV.IN यह चैसे, आपको लेकर चलते हैं SSC की आपको लेकर चलोगा पहले हम लोग ये Notification ने देखे रहते हैं क्या है कि यह आपका official notice है जो आपकी साइट पर अभी आया है ससी की तरफ से क्या कर रहा है कि मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूं जिससे को थोड़ा सा किलर हो चीजें समझ माएं कहरें कि इन एक प्रेंट इनोस्ट देट जाट देट को यह नोटिस अनुट हुआ थूवच इनफुड थे न्युव एबसीड और ऑफी रहे गी आपकी ओल्ड केंडेट्स एलेकर नोटिस ऑन्ट इंफिर जाना मिसें वाट्रि वीश पर्टेंट रहे गी आपकी और आपकी नोटिस the new website only यानि कि अब जो भी notification आएंगे SSA की तरफ से regarding new job वो सिर्फ नई website पर हाएंगे आप पुराने वाली website पर जाकर के search ना करें कोई फादस का नहीं होगा accordingly the applications in response to these notice will be accepted on the new website only यानि कि जो भी applications बहरे जाएंगे वो भी नई website पर भरे जाएंगे कहीं आप form फूम बढ़ने जाएंगे और उप पराने वाली site पर ही खोल के form बढ़ दे तो वह भी आपका माने नहीं होगा all the candidates who wish to apply in response to these notice will be required to generate their one time registration यानि कि OTR on the new website as the old OTR will not be functional for the new website यानि कि आपको अब नई website पर लिए नया OTR भी create करना होगा पूराने वाला OTR आपका आप काम नहीं करेगा यानि कि कह सकते हैं कि छोटा सा पंगा तो है लेकि बहुत बढ़ा पंगा नहीं है यह कि आपके लिए दिक्के देखड़ी हों मतलब अभी OTR भर लेजएगा आप लोग तो जद अच्छा रहेगा जैस को कर लेजएगा आप लोग कह रहे कि the candidates can proceed to fill the application for the examination they wish to apply once an OTR has been generated on the new website it will continue to remain valid for the examination be applied for the new website यानि कि अगर आपने इक पर OTR फिल कर दिया तो आपका जब तक एक सब्सक्राइब रहेगा आपका it is clarified that OTR generated earlier by the candidates on the old website shall continue to remain valid for accessing various functionalities if required on the old website that OTR however will not work for the new website and the candidate will have to generate a fresh one on the new website यानि प्रणे वाला generated है OTR अभी जो आपके exam से रह रहे हैं उन पर वही चल रहा है आपका लेकिन अभी जो नए वाला बना है सब्सक्राइब करना पड़ेगा यह सब कुछ information वगरा आप दी गई हैं और चीज़े भी दी गई हैं इसक्षन बच्चों के लिए क्या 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 सब्सक्राइब करने हैं तो खुब अच्छे से पढ़ करके कहले हैं कि find a place with good light and plain background एक ऐसा प्लेस हो जहां पर आपके अच्छी लाइट हो और बैग्राउंड प्लेन हो रफ बैग्राउंड ना ही होना चाहिए आपका विकल भी एंस्योंड दा कैमरा जब आप फोटो ले रहा हो तो कैमरा आपके आई लेवल पर हो पोजिशन योड़ से बैटली इंफरंट ऑफ दा वैबकेम एंड लुक स्ट्रेट अहेड वैबकेम के सामने आपके पोजिशन हो और आप सामने देख रहे हों चैप पैनके मास्क पैनके ग्लासिस यानिके च आपको लेकर का गया हो गूगल पर हम लोगों ने गूगल पर जाकर सर्च करना है स्सी डोट एनाइसी नहीं आप स्सी डोट जी ओवी डोट इन सर्च करेंगे आप लोग और यह रही आपकी जो निव साइट है यह यहाँ पर एक नोटिफिकाशन आपको दिखाई दे रहा है तो आप यहाँ पर पूरी की पूरी साइट पर जाकर अपना सब कुछ चेक कर सकते हैं फिलाल गाइस इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं नई वीडियो साथ तब तक के लिए बाबाए और नाइस टेए